आप लोगों का स्वागत है एक नियूज है जो काफी दो लोगों के दिमाग में प्रेशन चल रहा है कि MPPSC पिलिम्स अब 10-15 दिन-20 दिन बाद एक्जाम होने वाली है 17 दिसंबर को पिलिम्स की फिर 26 दिसंबर से 31 दिसंबर मेंस की 2-3 बार पिछले वीडियो में भी मैंने आ पहले दे देता हूं तो यह इस पर मैंने कल वीडियो बना दिया था कि डिलिट प्रेशनों के नंबर अब नहीं काटेगा MPPSC तो यह आप समझ जाए इसी में इसी पेपर में आगे जो चीज दी है अगले माह तीन परिक्षा है मतलब दिसंबर में इने में तीन एक्जाम है तारीख नहीं बढ़ेगी यह एक important point है तारीख नहीं बढ़ेगी पूरा कथन जो है चुनाओ का दोर खत्म होने के बाद PSC अब तुरन फुरन परिक्षाएं कराने में जुड़ गया है दिसंबर में तीन परिक्षाएं आजवित होंगी अभ्यारती परिक्षाओं की तारीख बढ़ाने की मांग कर रहे हैं लेकिन आयोग ने इंकार कर दिया है PSC ने कहा है कि परिक्षाएं तैस समय पर ही होंगी चुनाओं का दोर खत्म होने के बाद PSC से रुके परिणाम और परिक्षाएं करवाने की तैयारी कर ली है 10 दिसंबर से राजवन सेवा परिक्षा 2022 की मुख्य परिक्षा होगी मेंस की 17 दिसंबर को फिलिम्स होगा 26 से 31 आपका मेंस होगा 2022 का तो डेट नहीं बड़ेगी ऐसा का जा रहा इसके अलावा एक और दसुत्र के अवाले से ये पॉइंट है जिसमें रविन पंच भाई जूकी प्रवक्ता है मद्य प्रदेश लोग सेवा आयो के उन्होंने क्या कहा तो उन्होंने कहा है पेटीशन लगी हुई है डबल बेंच में रिट की 19 के रिजल्ट इसकी बात में पहले कर चुका हूँ इसकी बात भी नहीं करेंगे राज सेवा 2021 मेंस के रिजल्ट को लेकर काम चल रहा है लेकिन यहां पर आप दिहानने कि तारिख बदलने पर कोई विचार नहीं है एक्जाम डेट पर परिक्षा टलने से उम्मीदवार परिशान होते पंच भाई जो प्रवक्ता कहे रहे हैं कि आयोग result इंटर्वू से कई मुद्दों में लग गया है जल्द ही सभी जानकारी आयोग की एप पर मिल जाएगा यह सेकेंड वॉल्यूम लाँच कर दिया है सिविल तैयारी यह आप डाउनलोड करें पांस्टेज फुल लें पांस्टेज यूनिटवाइज मात्र 21 रूपे में आपको मिल जाएगा तो इसको आप जरूर लें पर्चेस करें और इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए तैयारी में निश्चित हेलफुल होगा बहुत सारी शुपकाम नहीं जानकारी देनी थी आसमंचस में नहीं रहें और भी कोई क्विरी आ रही है एक्जाम डेट को लेकर प्रशना आ रहा है रेगूलर अपडेट तुरंट मैं आपको देता हूँ इसलिए ये चैनल सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल